जैस्षी राम दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल को इन आफ वान स्टार रीडिंग तो आज की जानते हैं हम और मैं आप सबसे बताना चाहूंगी कि जिनको भी जनरल रीडिंग्स चाहिए और उसके अलावा यूणिवर्स के मैसेज़िस कि वहां पर मैंने काफी वीडियो जाली हुई है और जो उसका लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर करूंगी टैलो कार्ड रीडिंग करके है वो तो उस पर आप जाईए और वहां पर आप एजिली जनरल रीडिंग्स और मैसेज फॉम उनिवर्स जो है वो क्या सोच रही है क्या चब रहाएं दिवागे निवागे लिए को इनर्जी आई है किस से डर रही है कि यहां पर ऐसा लग रहा है कि सीबी आई के अंदर ही कोई एक परसन है जो ट्रस्टेबल नहीं है जो सीबी आई की इन्फोर्मेशन लीग कर रहा है एस लगता है कि इसलिये उन्हीं लाए है लुकिन अईसा लगता है कि अईसा नहीं था वो इसलिये उन्हें हटाया गया था क्यूंकि उनके बारे में कुछ information पता चली थी कि वो यहाँ पर information leak कर रहे हैं तो यहाँ पर कहते हैं घर का भेडी लंका ढाय वही चीज चल रही है CBI के अंदर CBI की team के अंदर कोई न कोई person ऐसा जरूर है जो CBI की जो information है उसको murderers तक पहुचा रहा है यह तो हमें एक चीज पता चली है यहाँ पर अब और भी चीज़े जाते हैं क्या हो रहा है इस वक्त और CBI क्या कर रही है क्या चल रहा है उनके दिमाग में क्यों CBI इतना रुक रुक के जवाब दे रही है रुक रुक के response दे रही है और starting में जो तेजी दिखाई थी CBI ने वो slowdown क्यों हो गई अचानक से चल यह देखते हैं अगर हम यहाँ पर देखें तो वाके में CBI की जो इस वक्त condition है वो बहुत खराब है हम सब जो wait कर रहे हैं कि CBI response क्यों नहीं दे रही है कि actual में उनके उपर हर तरफ से इतना जादा pressure है यहाँ पर और यह मामला जो है यह बहुत हटा का politics की तरफ रुक बदल चुका है CBI के उपर बहुत जादा यहाँ pressure है और कोई भी कार्ड ऐसा नहीं दिख रहा जिसमें मैं यह कहूं कि CBI इस वक्त बहुत confident है और उनको बहुत जादा support है और मुझे हरानी यह हुरी है कि यहाँ पर center का भी support नहीं दिख रहा है CBI को यहाँ अगर हम पहला कार्ड लेके तो यहाँ पर definitely CBI के अंदर कोई नो कोई person जो senior position पर है वो यहाँ पर chances है कि जो यह murderers है यह black animal आप देख रहे हैं यह person इनको feed कर रहा है लेकिन सामने से अगर आप देखें तो यह जो यह जनता है यह हम लोग हैं हम जो सोच रहे हैं कि कुछ information मिलेगी CBI से लेकिन यहाँ पर जो भी यह person है यह हो सकता है currently जो SSR warriors में front line में आगे fight कर रहा है यह सुबरमन्यम सौमी भी हो सकते हैं क्योंकि इस वक्त वही मुझे यहाँ पर main दिख रहे हैं तो यह वह भी हो सकते हैं कि कहीं न कहीं वह इन लोगों के साथ है या कोई और person जो ऐसी position पे है जो influence कर सकता है सारे court के decisions को फिर वो चाहे CBI का हो चाहे aims की report हो उसको influence कर सकता है तो इसी लिए मुझे यहाँ पर सुबरमन्यम सौमी जो हैं उनके chances बहुत जादा लग रहे हैं कि वो कहीं न कहीं murderers के साथ यहाँ हाथ मिला चुके हैं और हम जो जनता हैं हमको वो सिर्फ यहाँ बेफकूफ बना रहे हैं तो पहला person जो मुझे लग रहा है जो बहुत जादा influential है बहुत जादा जिसकी बात चलती है और यह politics में है तो यह person जो है यह इन लोगों के साथ मिल चुका है और देखिए आप यहाँ पर हम लोग हैं हम इसकी सरफ देख रहे हैं कि यह help करेगा इस case में but he is also looking at us कि हाँ I am there but in actual he is feeding this black animal and I remember कि सुशान्त के बारे में भी इनोंने काफी कुछ उल्टी सीधी बाते बोली थी तो यहाँ पर पहला person जो आता है जो एक बहुती negative person है जो कहीं न कहीं हमारी fight को weak कर रहा है और SSR warrior बन करके आगे front line में fight कर रहा है लेकिन यह कहीं न कहीं negative है यह इन लोगों के साथ मिला हुआ हुआ है तो पहला drawback है इसका यह pressure डाल रहा है CBI के उपर अगले पर हम जाते है next person जो CBI पर pressure डाल रहा है वह यह police की team यह जो card है यह कहीं न कहीं इसका color है आप देखे यह जो खाकी जो brown color होता है वो है तो यह जो person है यह definitely वही person है जो police में है और यहाँ से उनकी तरफ से भी pressure है CBI की तरफ अब CBI को pressure कैसे है pressure इसलिए है इन लोगों जो सबूत थे यह जो आप box देख रहे हैं यह basically क्या है सबूत जो सुषांत के घर पे से जो सबूत थे जो cameras थे या जो भी information थी वह यह police वाले जो है यहां से हटा चुके हैं तो चाहे cameras हो चाहे सुषांत की bodies से related कोई information हो शायद उनका post-mortem में जो विसरा आया था वो हो कु इसकी ड्रेस में देख रहे हैं यह लोग evidence लेके जा चुके हैं तो यहां पर भी CBI के लिए सिर्दर्ध है क्योंकि यह information वो चाहा कर भी नहीं ढूंड पा रहे हैं क्योंकि यह जो evidence है यह लोग ही collect करके लेके जा चुके हैं यह पुलिस वाले यानि कि मुंबई पुलिस ने शांदार काम किया है शुरुआत में उनने सारे evidence खतम कर दिये हैं जिससे की CBI को बहुत दिक्कत हो रही ही evidence को trace करने में और थोड़ी बहुत मेहनत कर भी रहे हैं तो जो यह politics में जो उपर सिहासन पर बैठे हुए यह लोग murderers के साथ मिल करके इस मुहीम को weak कर रहे हैं अब यह सब यह दो obstacles तो हमने देख ले तीसरो obstacles मैंने शुरू में ही कहा कि CBI की team के अंदर ही कोई person है जो इनका चमचा है जो यह सब चीजे information आगे पहुचा रहा है तो मतलब कुल मिला के team तो यह हो गए उसके बाद आप देखिए यहाँ पर फिर से जो यह जो भी लोग बहुत powerful है उनसे request करी जा रही है लगाता उनसे यह जो person जो murderers है उनको request कर रहे है to put pressure on CBI तो आप यह चारो cards अकर देखें तो चारो cards में ही CBI के लिए सिरदर्द है यहाँ से देखें यहाँ से politics में जो person है वो show कर रहा है कि हमाए साथ है लेकिन murderers के साथ है यहाँ पर जो यह murderers है वो request कर रहे हैं इसी person को हो सकता है यही person हो या इससे भी कोई superior हो कोई ऐसा जिसकी बहुत power हो उससे request कर रहे हैं कि इस हमारे मतलब यह हमारे जो सबूत है यह सामने ना आए फिर यहाँ पर जो police वाले हैं वो अलड़ी सबूत गायब कर चुके हैं फिर यहाँ पर जो CBI की team ह उसके अंदर कोई person है जो सारी information जो है वो मदरस तक पहुंचा रहा है तो कुल मिला कि CBI अगर हम first front row को देखे तो कटकुतली बनी हुई है इस समय there are puppet in the hands of these political leaders, in the hands of these policemen and in the hands of this person who is there in CBI team तो यहाँ चाहा कर भी कुछ नहीं कर पा रहे हो लोग अब हम आगे आते हैं तो आगे और भी जादा आई सी situation दिख रही है उनके बारे में अगर आप इस card को देखे तो यहाँ पर लगता है कि CBI को लगाता डराया जा रहा है finances को लेकर के CBI की टीम के जो members है उनको पैसो से या किसी किसी तरीके से उनको डराया जा रहा है जो चीज़े सामने नहीं आ रही है यहाँ ऐसा लग रहा है कि उन पर pressure इस तरीके से है कि family को खतरा है या उनको finances उनके खीचे जा रहे हैं कुछ किसी तरीके से यह जो बुल energy आ काम कर रहे हैं अगर वो कुछ बोलेंगे तो they will be attacked like जैसे परसन है इसको हर तरफ से यहाँ पे बर्ड्स अटैक कर रहे हैं पैसे इसके हाथ में की है पैसों की है खजाने की है इस पर अटैक कर रहे हैं हर तरीके से इस पर अटैक हो रहा है और यह कब तक fight करेगा इन लोगो है टीम में कोई है पॉलिक्स में कोई है जो पुलिस है उन्होंने information सारे जो है corporate उतना नहीं कर रही है सी बी आइसे जितना करना चाहिए अब यहाँ पर हम देखे तो अगर फिर भी यह सब प्रॉब्लम्स को face करके भी honest CBI officer अगर information लेके आ रहा है तो क्या हो रहा है मतलब य सुब्रमन्यम स्वामी हो गया जो भी यह person है जो जनता को बेफकूफ बना रहा है इस person से भी information लेके इस basket में CBI आगे बढ़ी यहाँ पुलिस वालों ने corporate नहीं किया फिर भी CBI ने जो information में लेके आगे बढ़ी फिर यहाँ पर जब वो information उनके पास आ गई आपस में discuss कर रह है उसने यहाँ से information ले ली और जाकर के फिर से यहाँ पर गोहार लगाई कि इनको रोको फिर से pressure डालने के लिए बोला गया और यहाँ पर फिर उन्हें डराया गया CBI की team को फिर यहाँ CBI की team फिर से depression में है अटैक हो रहे हैं लेकिन फिर भी फिर भी रेखे यह person यहाँ र हो जाएंगे तो reading में यहां तक तो ही आ रहा है कि यह सब obstacles होने के बाद भी जब यह यहां तक आएंगे 11 के बाद 12 कार्ड है major अरकाना है तो फिर से यह यहां पर आके stuck हो जाएंगे मैं एक card और निकालूंगे just to see कि इसके बाद क्या होगा क्या finally यह इस case में कुछ कर फाए क्यांगे इतना obstacles के बाद just give me one final card and please tell me if CBI will be able to do something in this case or they will be stuck like this, one final card, lots of arguments, fire, यानि कि यहां ऐसा लग रहा है कि बहुत जादा इसके बाद fight होगी, बहुत जादा arguments होगी, बहुत जादा लड़ाई होगी, क्योंकि जब CBI यहां पर stuck हो जाएगी और response नहीं आएगा उसके पतला बहुत जादा लड़ाई होगी, कह सकते हैं जो SSR warrior है वो यहां पर बहुत जादा रोश प्रकट करेंगे, और जब यह रोश प्रकट होगा उसके बाद हो सकता है कुछ हो लेकिन यहां fire है, तो हम यह नहीं कह सकते कि यहां पर CBI successful रह पाएगी, CBI को आने ही नहीं दि जाएगा, CBI को decision लेने ही नहीं दिया जाएगा, CBI को रोका जाएगा, और यहां finally क्या होगा, जनता भढ़क जाएगी, और जब जनता भढ़केगी, उसके बाद हो सकता है कि कुछ हो, लेकिन फिलहाल तो CBI की जो हालत है, वो मैंने आपको बता दी, पूरा समझा दिया, क् CBI यहां पर स्टक हो जाएगी, और जनता को आंसर नहीं कर पाएगी, स्टक हो जाएगी, तो यहां पर एक आक्रोश होगा, जन आक्रोश होगा, जिसमें यह fire आप देख रहे हैं, तो lots of fire, lots of arguments, fights, यह सब होगा, और जब यह होगा, उसके बाद देखते हैं, हो सकता है कि मु CBI क्योंकि यहां पर स्टक है, CBI अंसर नहीं कर पाएगी, लोगों की सवालों का, तो यहां पर जन आक्रोश होगा, fights होगी, दंगे भढ़केंगे, या जो भी आप खह सकते है, SSR Warriors जो है, वो यहां पर fight करेंगे, justice के लिए लड़ाई करेंगे, और यहां बहुत जादा arguments द General readings चाहिए, अगर आपको अपने लिए universe के messages चाहिए, तो मैं एक link share करूंगी, description box में, उस पर आप click करें, और मेरा दूसरा channel है Queen of Wands Tarot Reading, उस पर जाकर के subscribe करें, और वहां से आपको General readings, universe के messages सब आपको available रहेंगे, ठीक है, तो आप प्लीज उस पर जाएएगा ज़रूर, and if you want to personalize reading, आप मुझे whatsapp को लें, नबर है 98990003666, जै श्रीराम, जै भारत